साथियों नमस्कार। जब भी हम अलग अलग वैरायटी के शानदार फूलों से लदे हुए गेंदा या मेरीगोल्ड के पौधे कहीं पर देखते हैं, तब हमारा मन करता है कि काश ये पौधे मेरे घर पर भी होते। जब हम नर्सरी में जाते हैं तो वहाँ पर भी हर वैरायटी के पौधे उपलब्ध नहीं होते हैं। गेंदा के जो पौधे आप यहाँ पर देख रहे हैं, इनमें छः अलग अलग वैरायटी के पौधे हैं। ये सभी किस्में मैंने फूलमाला के फूलों से प्राप्त की है। आप भी एकदम आसान तरीके से गेंदा की पौध अपने घर पर तैयार कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में घर पर गेंदा की पौध लगाने की तीन विधियों की चर्चा करेंगे। बीज से गेंदे के पौधे तैयार करने के लिए साधारण मिट्टी की आवश्यकता होती है। अपने घर के आसपास जो भी मिट्टी उपलब्ध हो, उसे आप काम में ले सकते हैं। मैं रेतीली बालू मिट्टी काम में ले रहा हूँ। गेंदा के बीज गेंदा के फूल में ही बनते हैं, अतः गेंदा के सूखे हुए फूल या फूल माला को काम में लिया जा सकता है। गेंदा के बीज लगाने के लिए गमले को दो इंच खाली छोड़ते हुए मिट्टी से भर लें। वे फूल माला के फूलों को मसल कर तोड़ते जाएँ। फूल माला के सूखे हुए फूलों में आधे बीज ही पके हुए होते हैं, इसलिए मैं माला के सभी फूलों को उपयोग में ले रहा हूँ। गेंदा के बीज के साथ साथ फूलों की सूखी कलियाँ भी गमले में डालनी है। कलियाँ डालने से बीज पर मिट्टी का अनावश्यक दबाव नहीं पड़ता है, जिससे अंकुरण जल्दी होता है। वे सभी बीज अंकुरित हो जाते हैं। अब थोड़ा सा पानी का स्प्रे कर दें। बीजों पर मिट्टी इतनी सी डालनी है जिससे बीज ढक जाए। ज़्यादा मिट्टी डालने से 25 परसेंट से भी कम बीजों में अंकुरण हो पाता है। तीन दिन बाद आप देख सकते हैं, गेंदा के सभी बीजों ने सिर उठाना शुरू कर दिया है। इस प्रकार से सात दिन में सभी बीज अंकुरित हो जाते हैं। अगर आप गेंदा के सभी बीजों को अंकुरित करना चाहते हैं और अंकुरण प्रक्रिया को अपनी आँखों से देखना चाहते हैं तो गेंदा के सूखे हुए फूल को सीधे ही उगाना है। इसके लिए फूल के ऊपरी भाग को पत्थर पर घिसकर कलियाँ हटा दें। अब फूल को गमले की मिट्टी में आधा गाड़ दें। वे पानी का स्प्रे कर दें। गमले को छाया में रखना है। वे दिन में दो तीन बार पानी का हल्का स्प्रे करना है। तीन दिन बाद बीज उगने की मनमोहक प्रक्रिया को आप अपनी आँखों से देख सकते हैं। गेंदा लगाने का ये सबसे सरल ये सबसे अच्छा तरीका है। अगर आप बड़ी मात्रा में गेंदा की पौध तैयार करना चाहते हैं तो गेंदा की नर्सरी ज़मीन पर लगाई जानी चाहिए। घर के बीज हो तो बीज की मात्रा ज़्यादा रखनी है। गेंदा की पौध तैयार करने के लिए ज़मीन को समतल करके बराबर मात्रा में बीज फैला दें, वे मिट्टी की हल्की परत चढ़ा दें। बीजों में नमी बनाए रखने, वे धूप से बचाने के लिए किसी कपड़े, पॉलीथीन या ग्रीन नेट से नर्सरी को ढकना ज़रूरी है।
गेंदा की पौध जब छः इंच की हो जाए तब आप पौधों की रिपोर्टिंग कर सकते हैं। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।